नमस्कार साथियों, Divya GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा और आप देख रहे हैं हमारी सहायक अध्यापक एलटी पर आधारित विशेष सीरीज शिक्षण अभिरुचि, जिसका आज का टॉपिक है शिक्षक की योग्यताएँ एवं गुण। एक शिक्षक जो कि राष्ट्र निर्माता होता है, एक प्रतिष्ठित पद पर होता है, उसकी जो योग्यताएँ हैं उनका किस प्रकार से निर्धारण होता है, उसमें क्या गुण होने चाहिए और वो कैसे अपने विद्यार्थियों में एक आदर्श व्यक्तित्व या एक आदर्श महापुरुष इसे कह सकते हैं कि छवि बना सकता है, तो उससे संबंधित हमारा आज का टॉपिक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। एलटी भर्ती परीक्षा का महत्वपूर्ण टॉपिक है शिक्षक की योग्यताएँ एवं गुण। तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। तो देखिए, शिक्षक में बालकों को समझने की शक्ति, उनके साथ उचित रूप से कार्य करने की क्षमता, शिक्षण योग्यता, कार्य करने की इच्छा शक्ति और सह-, सहकारिता आदि गुणों की अपेक्षा की जाती है। ठीक है, क्या कह रहा है देखो ध्यान से देखना। शिक्षक जो है सबसे पहले किसको समझेगा? बालकों को समझेगा। तो उस बालक को समझने की उसमें शक्ति होनी चाहिए, उसकी भावनाओं को समझने की उसमें शक्ति होनी चाहिए, उसके व्यवहारों को समझने की शक्ति होनी चाहिए, उसके क्रियाकलापों को समझने की शक्ति होनी चाहिए और उस, उसी के साथ उनके साथ उचित रूप से कार्य करने की क्षमता भी होनी चाहिए। कैसे एक शिक्षक छोटे बच्चों के साथ कार्य कर सकता है, तो उसकी क्षमता उसके अंदर होनी चाहिए। शिक्षण योग्यता होनी चाहिए कि कैसे वो अधिगम कराता है बच्चों को, उससे संबंधित उसमें योग्यताएँ होनी चाहिए। अपने में कार्य करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए, अगर इच्छा शक्ति नहीं होगी तो नहीं कर पाएगा। तो ऐसे गुणों की अपेक्षा एक शिक्षक से की जाती है। और इसके साथ साथ और क्या-क्या गुण होने चाहिए एक शिक्षक में, एक अध्यापक में और क्या गुण होने चाहिए, तो उन पर बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले चरित्र, सबसे महत्वपूर्ण जो शिक्षक है वो क्या है, एक आदर्श के रूप में समाज के सामने, देश के सामने, बच्चों के सामने और सभी के सामने एक आदर्श होता है। तो सबसे पहले उसका चरित्र जो है, सबसे पहले इस पर बात होती है कि क्या अध्यापक का चरित्र अध्यापक बनने लायक है या नहीं है। तो इसमें क्या है, आज भारत के सम्मुख चारित्रिक संकट सबसे बड़ी समस्या के रूप में है। देखिए, जैसे जैसे पश्चिमीकरण का दौर बढ़ रहा है, ठीक, तो उस दौर में, आधुनिकता के दौर में जो हर चीज़ आगे की ओर जा रही है, लेकिन जो एक नैतिक मूल्य है जिन्हें चारित्रिक गुण कहते हैं, उसका संकट आज एक समस्या के रूप में हम सभी के सामने है।
सभी प्रकार से मानवीय मूल्यों का ह्रास हो रहा है। इस स्थिति में यह उचित है कि अध्यापक स्वयं के भीतर चारित्रिक गुणों को विकसित करे। तो एक अध्यापक ही है जिससे अपेक्षा की जा सकती है कि इस आधुनिकता और पश्चिमीकरण के दौर में वह कैसे चारित्रिक गुणों का विकास कर सके। प्राचीन ऋषियों और गुरुओं के उदाहरण उन्हें उचित दिशा में निर्देश दे सकते हैं। अध्यापक को यह सदैव ध्यान में रखना चाहिए कि उसका संपूर्ण कार्य व्यापार श्वेत वस्त्र के समान है, जिस पर कालिक का एक भी छींटा भी उसे समाज और विद्यार्थी की दृष्टि में नीचा गिरा सकता है। तो एक अध्यापक ही ऐसा जो है व्यवसायी है, उसे इतना संभल के समाज में रहना होता है, ठीक है, क्योंकि शिक्षक बनने से पहले और शिक्षक बनने के बाद दो अलग अलग उसके अंदर व्यक्तित्व हैं। शिक्षक बनने से पहले उसे शिक्षक के रूप में कोई नहीं जानता, लेकिन अगर वो आज शिक्षक बन चुका है तो उसकी जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। वो सिर्फ एक जब स्कूल टाइम में जो स्कूल टाइमिंग होती है उसी वक्त शिक्षक नहीं होता है, जब वो छुट्टी के बाद घर भी जाता है और अपनी जो है छुट्टी के टाइम के बाद की ड्यूटी में रहता है, अपने जो है रियल लाइफ में जो है अपनी घटनाओं के साथ रहता है, तो उस वक्त भी समाज की नज़र उस पर रहती है, उसके क्रियाकलापों पर रहती है, उसकी बोलचाल पर रहती है, उसकी संगत पर रहती है। तो एक सबसे बड़ा जो है चैलेंज एक शिक्षक के सामने है कि वह चौबीस घंटे कभी भी ऑफ ड्यूटी नहीं हो सकता है, क्योंकि समाज उसे एक आदर्श के रूप में देखता है। तो उसे हमेशा अपने जो है चारित्रिक विशेषताओं को जो है हमेशा बढ़ाते रहना चाहिए, क्योंकि जो शिक्षक है एक सफ़ेद वस्त्र के के समान है। अगर एक छींटा भी अगर उस पर दाग का पड़ जाता है तो वो फिर साफ नहीं हो पाता है और उससे वो बाहर नहीं निकल पाता है, और जिससे कि समाज और विद्यार्थियों में उसकी जो एक छवि बनी होती है वो धूमिल हो जाती है और ये जो है बहुत बड़ा संकट उस के लिए हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, व्यवसाय के प्रति निष्ठा। ठीक, अब व्यवसाय के प्रति निष्ठा क्या है? शिक्षण एक प्रकार का व्यवसाय है, सभी जानते हैं। ठीक, शिक्षक की भी अपनी क्या होती है व्यवसाय, व्यवसाय इसलिए करता है क्योंकि उसे भी अपना भरण पोषण करना होता है, अपने परिवार का भरण पोषण करता करना पड़ता है। लेकिन उसके साथ साथ जो शिक्षण व्यवसाय है उसके प्रति एक निष्ठा का भाव उस व्यक्ति या शिक्षक के अंदर होना चाहिए। ठीक, सामान्य रूप से अध्यापक की वृत्ति को वे ही लोग ग्रहण करते हैं जो लोग अपने उद्देश्यों की प्राप्ति में असफल हो जाते हैं। तो सिंपल सी बात है, देखो ये सामान्य रूप से आजकल की जो है सामान्य बात हो गई है। पहले हर कोई जो है अपने अपने जो बहुत बड़े बड़े लक्ष्यों को देखना चाहता है, ये देखता है कोई आईएएस बनना है, कोई पीसीएस बनने की सोचा है, कोई डॉक्टरिंग कर रहा है, कोई इंजीनियरिंग कर रहा है। लेकिन जब आमतौर पे क्या होता है, जब वहाँ से असफल हो जाते हैं तब वो सोचते हैं चलो कुछ नहीं करते हैं, बीएड कर लेते हैं, डीएलएड कर लेते हैं, वहाँ से हम कम से कम टीचर बन लेंगे। ठीक है, इसलिए वह टीचिंग के व्यवसाय को अपना रहे हैं। इसलिए अपना रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं कि शिक्षण व्यवसाय में बहुत अच्छे जो है जो है सैलरी मिलती नहीं, उतना सम्मान आज के दौर पर रह नहीं गया, तो लोगों में उतना इंटरेस्ट रह नहीं गया, ठीक है। तो उसके बाद अंतिम विकल्प के रूप में वो शिक्षण व्यवसाय को चुनते हैं, ठीक। इसीलिए रुचिपूर्ण अध्यापक बनने की प्रवृत्ति बहुत कम लोगों में देखी जाती है। अध्यापन के प्रतिष्ठित प्रतिष्ठा के अभाव में अध्यापक सदैव अपने कार्य में असफल होता रहेगा और वह विद्यार्थियों को कुछ भी न दे पाएगा। निष्ठावान शिक्षक से ही विद्यालय और समाज का कल्याण होगा। तो कहने का मतलब है, ऐसे में भी अगर कोई जो है व्यक्ति शिक्षण व्यवसाय को अपना रहा है तो अब उसे अपनी पुरानी असफलताओं को भूलकर वो अगर वो शिक्षण व्यवसाय में आ गया है तो वो अपने व्यवसाय के प्रति पूरी निष्ठा, पूरी ईमानदारी, पूरी मेहनत, पूरी लगन के साथ अगर वो काम करेगा तो उसके परिणाम बहुत बेहतर जो है मिलेंगे समाज को, स्कूल को बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे, विद्यार्थियों को अच्छे परिणाम मिलेंगे। और एक शिक्षण व्यवसाय तो ऐसा व्यवसाय है जिससे, जिसमें जो है अध्यापक को सबसे बड़ी चीज़ आत्म संतुष्टि होती। जबकि आप और कोई भी व्यवसाय कर लीजिए, कितना भी उसमें काम कर लीजिए, कितना भी उसमें पैसा रुपया कमा लीजिए, लेकिन एक आत्मसंतुष्टि का भाव जो एक शिक्षक व्यवसाय में मिल सकता है और किसी और व्यवसाय में नहीं मिल सकता है। इसलिए व्यवसाय के प्रति निष्ठा का होना एक अच्छे शिक्षक के गुण होते हैं। इसी प्रकार आशावादी दृष्टिकोण, ठीक। अब आशावादी दृष्टिकोण क्या है? ये पूरा जो दुनिया है, पूरी पूरा समाज है, अपने आप में आप देखते हैं कि बुद्ध ने भी कहा है कि दुनिया जो है दुखों से भरी हुई है, ठीक है, उन्होंने इस तरीके से कहा है, ठीक। और साथ में आप अगर कभी भी समाज में जाओगे तो वहाँ लोगों के विचार भी लोगे तो हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा निगेटिविटी बातें ज़्यादा करता है, कुछ नहीं है, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है। तो एक शिक्षक को ऐसा नहीं होना है, निगेटिविटी से दूर रहना है और हमेशा अपने मस्तिष्क में आशावादी दृष्टिकोण रखना है कि हमेशा सकारात्मक हो सकता है, तो उसके प्रति आपका आशावादी दृष्टिकोण होना बहुत आवश्यक है। तो इसमें क्या है, प्रत्येक अध्यापक को चाहिए कि वह जीवन के सभी क्षेत्रों में आशान्वित हो। नैराश्य की स्थिति में पहुँचने के अनेक कारण हमारे अध्यापकों के सम्मुख हैं, परंतु धैर्यपूर्वक संकल्प के द्वारा इन कारणों को दूर किया जा सकता है। जो अध्यापक निराश हो जाता है वह तेजहीन भी हो जाता है। आशावादी होने की स्थिति में ही वह अपने विद्यार्थियों में आशा का संचार कर सकता है। तो सिंपल सी बात है, आप अब जो है जब शिक्षक बनने वाले हैं, इसके बाद जब एलटी लेक्चरर आप निकाल लेंगे या डीएलएड आप निकाल लेंगे तो उसके बाद क्या करेंगे, आप विद्यालयों में जाएंगे और वहाँ जाके आपको जो है बहुत सी चीज़ें ऐसी लगेंगी कि वहाँ संसाधन नहीं है, बच्चों का स्तर बहुत बेकार सा है, बहुत सी चीज़ें जो है ऐसा है जो आपके अनुरूप नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी आपने आशा आशा नहीं छोड़नी, आशावान बना रहना है कि इसमें भी जो है बहुत अच्छे से हम क्या कर सकते हैं, इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। और जैसे ही आप आपके दिमाग में आशा, आप होपफुल रहेंगे तो वो चीज़ें धरातल पर धीरे धीरे होना शुरू हो जाती हैं। तो एक अध्यापक को आशावादी दृष्टिकोण रखना बहुत आवश्यक होता है। इसी प्रकार विषयाधिकार तो बहुत बड़ी बात है।
अपने सब्जेक्ट में नॉलेज, ठीक, तो विषय अपने सब्जेक्ट पर अगर नॉलेज नहीं होगा अध्यापक का तो वो कितना भी कुछ भी कर ले तो उसका जो मेन मकसद है विद्यालय में जो अधिगम करना, बच्चों को सिखाना, अगर टीचर खुद ही उस कॉन्सेप्ट पर जो है महारत हासिल नहीं होगी तो कैसे बच्चों को समझा पाएगा। ठीक, अध्यापक का अपने संबंधित विषय पर पूर्ण अधिकार होना आवश्यक है। छात्रों को कभी भी अध कचरा और अपूर्ण ज्ञान न दिया जाए, इसमें अनेक खतरे होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले शिक्षक को चाहिए, हो सकता है क्योंकि बहुत सब चीज़ें हर किसी को हर किसी को हर चीज़ नहीं आ सकती है। ठीक है, कुछ चीज़ें नहीं होती तो उसके लिए क्या करना चाहिए, अध्यापक को लगातार अध्ययन करते रहना चाहिए, उसे सीखना चाहिए, क्योंकि अध्यापक भी अपने आप में एक, एक जो है स्टूडेंट ही होता है, वो हमेशा सीखते रहेगा और फिर पूर्ण रूप से जब सीख जाएगा तो उसे वो बच्चों को पढ़ाएगा। क्योंकि अगर पूर्ण रूप से उसे नहीं आता है तो ये कहावत है कि अधकचरा और अपूर्ण ज्ञान किसी को नहीं देना चाहिए, इसमें बहुत अधिक खतरे होते हैं। इसी प्रकार विनोद प्रिय, ठीक, विनोद प्रिय का मतलब है विद्यालय जो शिक्षक है इसे हमेशा जो है खुशी वाला माहौल जो है, जैसे खुशनुमा माहौल जिसे कहते हैं, उसे बनाए रखना चाहिए। जैसे ही अगर मान लो अध्यापक है, उसकी डेली लाइफ में चाहे कोई भी प्रॉब्लम चल रही हो, लेकिन वो जैसे ही क्लास के अंदर एंटर करे तो उसके चेहरे पर हमेशा एक मुस्कान रहे, ठीक, जिससे कि बच्चों पर उसका सकारात्मक प्रभाव पड़े और वो बीच बीच में क्या करे, बच्चों को हंसाने की भी कोशिश करें, क्योंकि आपको छः सात घंटे क्लास में रहना है, स्कूल में रहना है, तो अगर आप जो है स्ट्रिक्ट माहौल रखोगे, खुशनुमा माहौल नहीं रखोगे तो बच्चे उब जाएंगे, ठीक है, इंटरेस्ट नहीं लेंगे, ठीक। तो इसी प्रकार शिक्षक को हंसमुख अर्थात विनोदी होना एक सीमा के भीतर उसके शिक्षण एवं व्यवहार में प्राणवत्ता ला देता है। प्रत्येक दिन का पाठ सरल वातावरण में समाप्त होना चाहिए। विद्यार्थियों का उसका शिक्षण कभी उबाऊ न प्रतीत हो, इसीलिए बीच बीच में उन्हें विनोद प्रिय भी होना चाहिए। इसी प्रकार शिक्षण विधियों का ज्ञान, ये जो है एक शिक्षक के अस्त्र बोल सकते हैं, शस्त्र बोल सकते हैं, ये शिक्षण विधियां हैं, टेक्नोलॉजी है, टीएलएम है। तो इनका ज्ञान अगर टीचर को नहीं होगा तो वह उसका जो शिक्षण है धीरे धीरे उबाऊ होने लग जाएगा। तो आप वो कितना भी जो है इंटरेस्ट लेके आए अपनी बातों से, लेकिन जब तक वो शिक्षण विधियों का ज्ञान उसे नहीं है, उनका अनुप्रयोग वो बच्चों के सामने नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब है कि उस वह जो है प्रभावी शिक्षण नहीं कर सकता है। तो इसके लिए है समुचित ज्ञान उपयुक्त शिक्षा विधि के अभाव में प्रभावशाली ढंग से छात्रों को नहीं दिया जा सकता। अध्यापक को प्रयत्नपूर्वक शिक्षण विधियों के प्रयोग में दक्षता प्राप्त करनी चाहिए। इसी प्रकार छात्रों के प्रति स्नेह संबंध, तो छात्रों के प्रति हमेशा टीचर्स का क्या होना चाहिए, स्नेह, स्नेहतापूर्ण संबंध होने चाहिए, कटु संबंध बिल्कुल नहीं होने चाहिए, क्योंकि बच्चे जो है हर आयु में आप देखते हैं सहसावस्था से बालावस्था में आते हैं, ठीक, बाल्यावस्था से फिर किशोरावस्था में आते हैं, ठीक, ऐसे करके उनके शरीर में हार्मोनल चेंज होते हैं, शारीरिक चेंज होते हैं, तो उनका व्यवहार थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। लेकिन अध्यापक क्या है, एक स्थिर प्रवृत्ति का है, वो जो अध्यापक बन चुका है, परिपक्व है, तो उसे इन चीज़ों को समझते हुए हमेशा ही छात्रों के प्रति स्नेह संबंध रखनी चाहिए। ठीक, अपने से छोटों को के निकट को जानना, अब उनकी कठिन कठिनाइयों को समझना, ठीक, क्या है, अपने छात्रों को निकट से जानना, उनकी कठिनाइयों को समझना, उनके प्रति मर्यादित व्यवहार करना अथवा उन्हें विद्यालय पितृसा स्नेह प्रदान करना प्रत्येक अध्यापक के व्यक्तित्व की एक मुख्य विशेषता होनी चाहिए। ठीक है, तो क्या है, अपने सबसे पहले अपने छात्रों को निकट से जानना, एक तो होता जानते हैं, एक तो बहुत उनके जो है निकटता से जानते हैं, अपनेत्व के भाव से जानते हैं, उनकी कठिनाइयाँ क्या हैं, उनकी डेली लाइफ में क्या क्या समस्याएं हैं, पारिवारिक समस्याएं क्या हैं, ठीक है, उन चीज़ों को समझना, उनके प्रति मर्यादित व्यवहार करना और उन्हें विद्यालय में पितृसा स्नेह, यानी कि जैसा एक पितृ एक पिता अपने पुत्र से व्यवहार करता है, वैसे ही टीचर को छात्र से व्यवहार करना चाहिए। प्रत्येक अध्यापक के व्यक्तित्व की ये एक मुख्य विशेषता होनी चाहिए। छात्र पर अध्यापक में परस्पर का संबंध जितना ही दृढ़ होगा, शिक्षण कार्य उतना ही अवरोध अवरोधक मुना होगा। छात्रों को अनुशासन में रखने का यह सबसे बड़ा क्या है, सबसे बड़ा जो है एक प्रकार का तरीका बोल सकते हैं इसे। ठीक है, अगर छात्रों को अनुशासन में रखने के लिए सिर्फ डंडा नहीं चाहिए, ठीक, या कठोर बातें नहीं चाहिए, तो उनमें अगर स्नेह पूर्वक संबंध हैं, पिता पुत्र तुल्य संबंध हैं, आप उनकी कठिना कठिनाइयों को समझ रहे हैं, उनको निकट से जान रहे हैं, उनके साथ मर्यादित व्यवहार कर रहे हैं, तो यह छात्रों को अनुशासन में रखने का सबसे सरल तरीका हो सकता है। बढ़ते हैं आगे, अध्यवसायी। ठीक, तो जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया था, एक अध्यापक क्या होता है, अपने आप में एक अच्छा छात्र भी होता है, एक स्टूडेंट भी होता है, एक अच्छा स्टूडेंट भी होता है, और एक अच्छे स्टूडेंट की विशेषता है कि वह हमेशा अध्ययन करते रहे। ठीक है, अध्ययन करता रहेगा तो उसके ज्ञान में वृद्धि होती रहेगी, और ज्ञान में वृद्धि होती रहेगी उसके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, और उसकी भाषा शैली में जो है वृद्धि होगी, और धीरे धीरे व्यवहारिक होने लग जाएगा। उसकी जो ज्ञान है उसके वास्तविकता से उसके चेहरे पे आएगा, उसका तेज बढ़ेगा, तो एक आत्मविश्वास का संचार एक शिक्षक के अंदर होगा। तो अध्ययन करते रहना ही अपने आप में एक शिक्षक का महत्वपूर्ण होता है। अध्यापक को सदैव अपने कार्य में शिथिलता और आलस्य के स्थान पर परिश्रम को महत्व देना चाहिए। परिश्रमी शिक्षक शीघ्र ही प्रधानाध्यापक, अध्यापकों एवं छात्रों के बीच आदर और विश्वास का पात्र बन जाते हैं। इसी प्रकार सांवेगिक संतुलन, ठीक, एक टीचर के अंदर जो संवेगों का संतुलन बिल्कुल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो अगर वो हंस रहा है तो कुल हंसता ही जा रहा है, रो रहा है तो रोता ही जा रहा है, चिड़चिड़ापन उसके अंदर आ रहा है तो चिड़चिड़ापन उसके अंदर होता जा रहा है, गुस्सा आ रहा है तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। तो ये जो संवेग है अध्यापक के अंदर, एक किसी सामान्य मनुष्य के अंदर ये संवेग होते ही हैं, तो इनमें संतुलन बहुत आवश्यक है। ऐसा नहीं कि आप सभी चीज़ किसी को बिल्कुल ही नेगलेक्ट कर दें, किसी को बढ़ा दे रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। इनमें उचित संतुलन होगा तो वह एक अच्छे शिक्षक के गुण होते हैं। तो क्या है इसमें, कक्षा में और कक्षा के बाहर अध्यापकों को प्रतिकूल परिस्थितियों में सदैव अपने संयोगों संवेगों पर नियंत्रण रखना चाहिए। सांवेगिक अस्थिरता से त्रस्त अध्यापक चिड़चिड़े और हास्यास्पद व्यक्तित्व वाले हो जाते हैं। संवेगों पर नियंत्रण प्राप्त करने वाले अध्यापक प्रायः गंभीर प्रकृति के हुआ करते हैं। अध्यापक को बालकों के संवेगों को ठीक से समझना चाहिए। ठीक है, तो कहने का आशय है अपना भी संवेग संतुलन में रखे और बच्चे का समझे, पहले समझेगा तभी तो वो उनका परिमार्जन उनमें जो सुधार करने की कोशिश कर पाएगा। ठीक, बढ़ते हैं आगे, शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान। तो देखिए अगर एक अध्यापक है तो उसने बीएड किया होगा, डीएलएड किया होगा, तो वहाँ अच्छे से वो शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ता है, ठीक, शिक्षण अभिरुचियाँ पढ़ता है, ठीक, छात्रों से संबंधित साइकोलॉजी मनोविज्ञान को पढ़ता है, तो उसका ज्ञान उसे बहुत ज़रूरी है। अगर कोई बिना इस ज्ञान के अगर क्लास के अंदर एंटर करता है तो उसे बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, वो जो है बच्चों को भी उतना अच्छे से नहीं पढ़ा पाएगा और ख़ुद भी जो है उतना अच्छे तरीके से शिक्षण का जो है आनंद नहीं ले पाएगा। तो वर्तमान शिक्षा में मनोवैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास निरंतर होता जा रहा है। अध्यापक के लिए यह आवश्यक है कि वह छात्रों के व्यक्तित्व विकास के लिए बाल मनोविज्ञान की समस्त बातों की विस्तृत जानकारी रखे। इसी प्रकार अध्ययनशील प्रकृति, ठीक, ये अभी हमने पढ़ लिया है कि कि सदैव अध्ययनशील बने रहना चाहिए अध्यापक को, ठीक, ये उसकी विशेषता है। अध्यापक को तब तक अध्ययन करना चाहिए जब तक वो अध्यापक के रूप में है। मैं तो कह रहा हूँ अध्यापक के रूप में नहीं, जब वो अध्यापक के रूप में नहीं है तब भी एक मनुष्य को हमेशा अध्ययनशील रहना चाहिए, क्योंकि एक शिक्षक सिर्फ स्कूल के अंदर शिक्षक नहीं है, वो समाज में भी शिक्षक है। तो एक उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो जो है हमेशा अध्ययनशील बना रहे। उसे ज्ञान विज्ञान की नूतन जानकारियों के लिए पुस्तकों के अतिरिक्त अतिरिक्त पत्र पत्रिकाओं का नियमित पाठक होना चाहिए। अपने विषय की सम्यक जानकारी के साथ साथ उसे अन्य विषयों की भी कम से कम सामान्य जानकारी तो होनी ही चाहिए। इसी प्रकार भारतीय संस्कृति और परंपरा का ज्ञान, देखिए अगर आप अपनी संस्कृति और परंपरा पर जो है आपको उनके बारे में पता नहीं है, आप उनका सम्मान नहीं करते हैं। आप जो सम्मान तभी कर पाएंगे जब आप उन्हें पढ़ेंगे। अगर आपने पढ़ा ही नहीं है, आप खाली बोल रहे हैं कि हमारी संस्कृतियाँ महान है, हमारी परंपरा महान है, आपने उसे पढ़ा ही नहीं है। आप उसमें जो है कहीं से सुना है आपने कि भारत की संस्कृति बहुत महान है, ये है, उसमें ये था वो था, या फिर किसी से सुना कि भारत की संस्कृति बहुत महान नहीं है, उसमें ये थी जाति प्रथा थी, ये थी वो थी। तो बिना अगर पढ़े हुए आप इस तरीके से कमेंट कर रहे हैं तो इसका मतलब आप अपनी संस्कृति, अपनी जड़ों, अपनी परंपराओं का नहीं आपने सम्मान कर पा रहे हैं, नहीं जो है उनको उनको पढ़ रहे हैं, तो एक अच्छे अध्यापक, एक अच्छे शिक्षक में भारतीय संस्कृति और परंपरा का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। ठीक है, आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ की संस्कृतियाँ क्या है, परंपराएँ क्या हैं, उनका जो है उनका वैज्ञानिक आधार क्या है, क्योंकि बिना वैज्ञानिक आधार के परंपराएँ क्या हो जाती हैं, वो कुरीतियों में बदल जाती हैं। तो कैसे किन संस्कृतियों को लेके हमें आगे चलते रहना है, किन परंपराओं को लेके हमें आगे चलते रहना है, किन परंपराओं संस्कृतियों को हम आगे ले आके हमारी संस्कृति जो बची रहेगी। क्योंकि एक बिना पहचान के अगर आप हैं, अगर आप पूरा नकार देते हैं अपनी संस्कृति परंपरा को, तो आप एक उस व्यक्ति की तरह रहेंगे जिसके जिसका जो है कोई पहचान नहीं है। जैसे एक व्यक्ति है तो उसका नाम होता है, ठीक, तो उसे नाम से पहचानते हैं, उसके घर वालों के नाम से उन्हें पहचानते हैं, उसके गांव के नाम से पहचानते हैं, उसके शहर के नाम से जानते हैं, तो उसकी पहचान है वो। उसी प्रकार एक अगर भारतीय है तो भारतीयता एक पहचान है, उसकी संस्कृति क्या है वो उसकी पहचान है, उसकी परंपराएं क्या क्या हैं वो उसकी पहचान है, उनकी भाषा क्या है वो उनकी पहचान है। तो भारतीय संस्कृति और परंपरा का ज्ञान एक शिक्षक को होना बहुत आवश्यक है। वो तभी होगा जब वो उसके बारे में पढ़ेगा, उसके बारे में अध्ययन करेगा और उसे अपनाएगा और अपने बच्चों के समक्ष उसे प्रस्तुत करेगा। प्रत्येक भारतीय शिक्षक को अपनी संस्कृति, धरोहर और उसके मूल तत्वों का ज्ञान अवश्य होना चाहिए। सा विद्या ये मुमुक्ते, यानी कि विद्या वही है जो मुक्ति प्रदान करे। ये हमारी प्राचीन भारतीय संस्कृति में जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था। ये भौतिक वस्तुएं प्राप्त करना नहीं था कि हम जो है रुपये पैसे कमा लें, सम्मान, समाज में सम्मान उत्पन्न कर लें, तो ये कभी भी नहीं रहा था हमारी जो शिक्षा है उसका जो है उद्देश्य। हमारी शिक्षा का उद्देश्य था सा विद्या या विमुक्ति, कि विद्या वही है जो मुक्ति प्रदान करे। तो क्योंकि आपको पता है, आप चाहे कितना भी अच्छा सम्मान प्राप्त कर ले, रुपया प्राप्त कर ले, बिजनेस प्राप्त कर ले, तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि आपको जब आप बूढ़े हो जाएंगे एक, और जब आपका जो है सामर्थ्य कम हो जाएगा, तो उस वक्त आप सोचेंगे कि क्या रुपया ही सब कुछ था या फिर ये सम्मान ही सब कुछ था, क्या मैंने अपनी मुक्ति के कुछ उपाय किए हैं कि मैं जब जो है मेरी मृत्यु हो जाएगी उसके बाद में कैसे मेरा क्या अस्तित्व रह जाएगा, तो उसके मैंने उसके लिए कुछ काम किया है। तो उस वाली थॉट, वो वाली थॉट प्रोसेस तक हमारा जो है भारतीय कल्चर पहुंचा हुआ था, ठीक। और जिसे आज के दौर पर उसे बिल्कुल ही धीरे धीरे नष्ट किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ, सिर्फ नौकरी पाना है, ठीक। तो लेकिन हमारी जो इसीलिए हम बोल रहे हैं कि भारतीय संस्कृति अपने आप में ही ये क्या है, बिल्कुल इतने गहरे अर्थों पे है कि आप जो है उसका जो है बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक।
शिक्षा सांस्कृतिक धारा को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाती है और यह कार्य शिक्षक के सहयोग से ही संभव हो पाता है। इसी प्रकार स्वस्थ आदतें एवं सरल स्वभाव, एक अध्यापक में स्वस्थ आदतें होनी चाहिए और सरल स्वभाव होना चाहिए। ठीक, इसके अंतर्गत अध्यापक सदैव गंदी आदतों तथा धूम्रपान आदि से बचें। विद्यालय नियमित समय में आना, नियम पूर्वक अपना कार्य पूरा करना उसकी आदत होनी चाहिए। ठीक है, यानी कहने का मतलब है वो उसका टाइम का जो है पाबंद उसे बिल्कुल होना चाहिए, उसमें गंदी आदतें नहीं होनी चाहिए, धूम्रपान मदिरापान ऐसी चीज़ें उसमें नशे से दूर रहना चाहिए। ठीक, समय में आना, अपना नियम से अपना कार्य करना, ठीक है, उसकी ये आदत में जो है शामिल होना चाहिए। उसका स्वभाव पानी जैसा सरल एवं तरल अवश्य हो, परंतु खारापन एवं कलुषिता नहीं उसमें होनी चाहिए। अध्यापक का वेश सुरुचिपूर्ण एवं स्वभाव स्वभावानुकूल, वह बाहर से दृढ़ परंतु भीतर से कोमल स्वभाव वाला होना चाहिए। ठीक है, तो कहने का मतलब है उसका स्वभाव कहना कैसा होना चाहिए, पानी जैसा सरल और तरल होना चाहिए, जब जबकि उसमें क्या नहीं होनी चाहिए, खारापन मतलब किसी प्रकार की अशुद्धियाँ नहीं होनी चाहिए। अशुद्धियों का मतलब उसमें द्वेष हो गया, अहंकार हो गया, ऐसे भावनाएँ उसमें नहीं होनी चाहिए। उसकी वेशभूषा जो है अच्छी होनी चाहिए, दिखने में अच्छी होनी चाहिए। ठीक, उसका स्वभाव जो है बाहर से तो अगर कठोर लग रहा है लेकिन अंदर से हमेशा कोमल होना चाहिए। तो ये अच्छे अध्यापक के गुण भी होते हैं। इसी प्रकार पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं में रुचियाँ, ठीक, को करिकुलम एक्टिविटी, सिर्फ किताबी कीड़ा नहीं बनना है, उसके साथ साथ को करिकुलम एक्टिविटी को बढ़ाने वाला वाला जो है गुण एक अच्छे अध्यापक में जरूर होना चाहिए। अध्यापक का संबंध कक्षा शिक्षण से ही न होकर विद्यालय में संपन्न होने वाली पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं को से अवश्य होना चाहिए। उसे भारतीय खेलों का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि इन खेलों में धन की आवश्यकता नहीं होती या बहुत कम होती है। विदेशी खेलों में भी वह सुपरिचित हो, विद्यालय के रंगमंच से उसे लगाव हो, वह छात्रों के साथ स्वयं क्रियाओं में भाग लें, इससे छात्र उत्साहित होंगे। तो कहने का सही है, पाठ्य सहगामी क्रियाएं में जो है भारतीय खेलों का ज्ञान भी उसमें आवश्यक है। जो भारतीय खेल हैं, जैसे यहाँ के खेल कैसे हो गए, कुश्ती हो गया, ठीक, हॉकी हो गया, और इसी प्रकार से कबड्डी हो गया, ठीक, खो खो हो गया। तो भारतीय भाषाओं जो खेल हैं इनका उसे ज्ञान होना चाहिए, भारतीय भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए, इनमें खर्च भी कम आता है। साथ साथ जो विदेशी खेल हैं उनका भी उसे जो है ज्ञान होना चाहिए। ठीक, और विद्यालय के रंगमंच जो है, विद्यालय में सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, उनका भी उसमें जो है क्या लगाव होना चाहिए। और छात्रों के साथ, सिर्फ छात्रों को ही नहीं नहीं कहे वो उसमें प्रतिभाग करने के लिए, साथ साथ उनके साथ भी वो क्या करे, प्रतिभाग उसमें करे।
इसी प्रकार अध्यापक की विद्यालय में क्या भूमिका होनी चाहिए, ठीक। तो क्या इसमें डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ने लिखा है कि समाज में अध्यापक का स्थान अत्यंत अत्यंत महत्वपूर्ण है। वह एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को बौद्धिक परंपराएं और तकनीकी कौशल पहुंचाने का केंद्र है और सभ्यता के प्रकाश को प्रज्वलित रखने में सहायता देता है। एक सच्चा अध्यापक जीवन पर्यंत विद्यार्थी बना रहता है। तो ध्यान रखना, डॉक्टर राधाकृष्ण राधा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी ने लिखा है कि समाज में अध्यापक का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण है। वह एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को बौद्धिक परंपराएं और तकनीकी कौशल पहुंचाने का केंद्र है और सभ्यता के प्रकाश को प्रज्वलित रखने में सहायता देता है। एक सच्चा अध्यापक जीवन पर्यंत एक विद्यार्थी बना रहता है, ठीक। शिक्षक को अज्ञान रूपी अंधकार को मिटाने वाला एक ज्ञान रूपी प्रकाश दिखाकर मानवता के पथ को अवलोकित करने वाला कहा गया है। कोठारी कमीशन ने भी अध्यापकों को राष्ट्र निर्माण की संज्ञा दी है। तो जो देखो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि किस कमीशन ने अध्यापकों को राष्ट्र निर्माण की संज्ञा दी है, तो उसमें आप लिखेंगे कोठारी कमीशन ने अध्यापकों को राष्ट्र निर्माण की संज्ञा दी है। इसी इसका आशय क्या है, यह है कि शिक्षक औसत सामाजिक व्यक्ति से अधिक चरित्रवान, उदार, सहिष्णु, दयालु और मर्यादित होता है, ठीक है। तो राष्ट्र निर्माता है क्यों क्यों क्योंकि वह अधिक और व्यक्तियों से अधिक चरित्रवान होता है, उदार होता है, सहिष्णु होता है, दयालु होता है और मर्यादित होता है। इसी प्रकार शिक्षक विद्यालय संगठन का हृदय माना जाता है, ठीक है। विद्यालय संगठन का हृदय कौन होता है? एक शिक्षक होता है। विद्यालय में पर्याप्त संख्या में विभिन्न विषयों एवं प्रवृत्तियों के दक्ष एवं सुयोग्य शिक्षकों का होना एक अनिवार्य आवश्यकता है। शैक्षिक कार्यक्रमों की सफलता अध्यापक के व्यवहार, योग्यता एवं कार्यप्रणाली पर ही निर्भर करती है। वर्तमान समय में अध्यापक का शाला में प्रमुख स्थान माना जाता है। शैक्षिक एवं मनोवैज्ञानिक शोध ने यह सिद्ध कर दिया है कि शिक्षक छात्र अनुक्रिया में शिक्षक की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। यद्यपि हम जानते हैं कि आधुनिक शिक्षा छात्र केंद्रित यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड हो गई है, लेकिन उसके बाद भी या फिर उसके ऐसा होने के बाद भी एक शिक्षक है, इसकी जो भूमिका है ये महत्वपूर्ण होती है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वही एक नियंत्रक होता है। हम वैसे वैसा नियंत्रक नहीं बोलेंगे, संचालित करने वाला बोलेंगे, एक लीडर के रूप में बोल सकते हैं। शिक्षक के बिना शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है वो सार्थक नहीं हो पाती। एक अध्यापक के क्या कर्तव्य होने चाहिए, ठीक। विद्यालय में अध्यापकों की कुछ निश्चित जिम्मेदारियां होती हैं जिन्हें उसे पूरा करना पड़ता है। विद्यालय के प्रशासन या अन्य बाह्य अधिकारी उसी अध्यापक की प्रशंसा करते हैं जो जो अध्यापक के गुणों से मंडित हैं, साथ ही प्रदत्त कर्तव्यों का निर्वाह भी सफलतापूर्वक करता है। एक अध्यापक में निम्नलिखित कर्तव्यों का पालन अवश्य करना चाहिए। कौन कौन से होने चाहिए शिक्षण संबंधित कि एक अध्यापक है तो उसका शिक्षण संबंधित क्या है, तो वो जो पढ़ाए क्लास में जा रहा है तो पढ़ाए, अच्छे से पढ़ाए और इस तरीके से पढ़ाए कि बच्चों को जो है अधिगम के जो उद्देश्य हैं वो प्राप्त हो जाएं। ठीक, तो शिक्षण संबंधी उद्देश्य उसके होने चाहिए। विद्यालय में अध्यापक का मुख्य कार्य अध्यापन है, उसे शिक्षण संबंधी जो भी दायित्व दिए जाएं उसका पालन पूर्ण मनोयोग से उसे करना चाहिए। एक अध्यापक का प्रभावशाली शिक्षण छात्रों के अधिगम को बहुत दूर तक प्रभावित करता है। इसी प्रकार दूसरा है पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाएं संबंधित। ठीक, जो को करिकुलम एक्टिविटीज़ होती हैं उनके माध्यम से कि क्या करे वो जो शिक्षा के साथ साथ बच्चों को पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भी एक्टिव रखे, तो ये उसका एक गुण होना चाहिए, उसका कर्तव्य होना चाहिए भी। अध्यापकों को उनकी रुचि के अनुसार जो भी पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं के संपादन का दायित्व दिया जाए उनका निर्वहन उन्हें कौशल के साथ करना चाहिए। कभी भी इन क्रियाओं को भार स्वरूप न ग्रहण किया जाए। अध्यापक को स्वयं रुचिपूर्ण क्रियाओं में सक्रिय रूप से भाग लेना चाहिए। इसी प्रकार अभिलेख संबंधित क्या हैं, यानी अब देखो एक अध्यापक है तो जो है ऑफिस के कुछ काम भी तो करेगा वो, ठीक, उसके भी वो भी उसका जो है क्या है कर्तव्यों में आता है। माध्यमिक विद्यालयों के अध्यापकों को छात्रों की उपस्थिति पंजी, अटेंडेंस से संबंधित संचित अभिलेख जो है उनके जो रिकॉर्ड होते हैं, शुल्क आदि का विवरण स्वयं तैयार करना पड़ता है। पंजियों में पूर्ति पर्याप्त सावधानी के साथ की जानी चाहिए जिससे सभी सूचनाएं व्यवस्थित हो जाएं। इसी प्रकार परीक्षा संबंधित, अब देखिए पढ़ाई पढ़ाई ही जो है बच्चों को सिर्फ पढ़ाना ही नहीं है, उनको सिर्फ जो को करिकुलम एक्टिविटी है वहीं तक नहीं ले आना है, अपने जो है ऑफिस से संबंधित कार्य नहीं करने हैं, उसके साथ साथ परीक्षा संबंधी कार्य भी होने हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्रायः सभी अध्यापकों को उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन और परीक्षा फल तैयार करना पड़ता है। इस कार्य में पर्याप्त सतर्कता अपेक्षित है। परीक्षा संबंधित मूल्यांकन में अध्यापक को सदैव निष्पक्ष होकर ही एक अच्छा मूल्यांकन करना चाहिए। इसी प्रकार छात्रों के निरीक्षण संबंधित, देखो आपने मूल्यांकन तो किया, अब निरीक्षण भी तो करना है समय समय पर। छात्रों के कार्यों का निरीक्षण और उन्हें निर्देश देना प्रत्येक अध्यापक का एक दायित्व है। छात्रों के प्रायोगिक और लिखित कार्य, उनकी परिस्थिति और आचरण तथा पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं में उनकी प्रगति आदि का नियमित निरीक्षण किया जाना चाहिए। अब देखो आप बच्चों को काम दे रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, उसका निरीक्षण नहीं करें तो फिर वो उतना बेहतर नहीं हो पाएगा। समय समय पर निरीक्षण करना भी आवश्यक होता है। संबंध निर्माण संबंधी और संबंध निर्माण क्या है, अध्यापक का अपने विद्यार्थियों, मित्रों, प्रधानाचार्य आदि से स्वस्थ संबंध बनाने का प्रयत्न करना चाहिए। परस्पर के संबंध से छात्रों का काफ़ी हित किया जा सकता है। इसी प्रकार समाज सेवा संबंधित उसके कर्तव्य होते हैं, उसके अंतर्गत सामाजिक सेवा संबंधी दायित्वों का निर्वाह अभिभावक के सहयोग से करना चाहिए, यानी कि पेरेंट्स का भी सहयोग लेना चाहिए। उससे विद्यालय द्वारा आयोजित सामाजिक क्रियाओं में भाग लेना चाहिए। सामाजिक दायित्वों का निर्माण अध्यापक के समुन्नत व्यक्तित्व का परिचायक होता है। तो समाज एक मैंने कहा था अध्यापक सिर्फ स्कूल में अध्यापक नहीं है और समाज के प्रति भी उसके उत्तरदायित्व कर्तव्य हैं, उनका भी निर्वहन उसने किया करना चाहिए। इसी प्रकार।
एक अच्छा शिक्षक कैसे हो, कैसा होता है, उसकी दस विशेषताएं अब हम पढ़ने वाले हैं। तो देखो क्या क्या आएंगे इसमें। ठीक, भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस के अवसर पर शिक्षकों को प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए भारतवर्ष में हर साल पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। ये सभी को पता है। राधाकृष्णन पेशे से एक शिक्षक ही थे। उनका शिक्षा के प्रति बहुत प्यार था। वे एक दार्शनिक भी थे। आओ जानते हैं कि अच्छे शिक्षक के क्या गुण हो सकते हैं। तो देखते हैं क्या क्या हैं। आदर्श व्यक्तित्व। ठीक, एक शिक्षक का क्या होना चाहिए? आदर्श व्यक्तित्व होना चाहिए। एक ऐसा व्यक्तित्व जिसमें बच्चे जो उनके छात्र हैं या आसपास का जो उसका समाज है वो उसका एग्जाम्पल दे सके कि ऐसा बनना चाहिए। एक तो अपने आप में एक आदर्श है। वो ऐसे उसमें चरित्र, चारित्रिक गुण होने चाहिए, उसके ईमानदारी का गुण होना चाहिए, उसमें सरल और सहजता का गुण होना चाहिए, उन उसमें जो है मेहनत मेहनत का गुण होना चाहिए। तो ऐसे गुण से क्या होगा, एक एक जो अध्यापक है वो आदर्श व्यक्तित्व बन सकता है। तो आदर्श व्यक्तित्व उसके अंतर्गत होना चाहिए। सर्वगुण संपन्न होने चाहिए। तो देखिए, एक मनुष्य है, सर्वगुण संपन्न तो पूर्ण रूप से नहीं हो सकता है, लेकिन उसको हमेशा ऐसे प्रयास करने चाहिए जिससे कि वो जो भी व्यवहार करे उस व्यवहार के प्रति क्या हो, एक जो है गुणता का प्रभाव जो है उच्चतर स्तर पर हो। वो धीरे धीरे अपने को इस तरीके से बनाए कि उसमें लगभग लगभग जो गुण हैं वो सर्वगुण उसके अंदर आ जाएं। ठीक है, और अवगुण उससे दूर हो जाएं और गुण उसमें आ जाएं। तो धीरे धीरे, क्योंकि शिक्षक बनना एक दिन में शिक्षक नहीं बनता है। मान लो आपने एग्ज़ाम दिया, आपने एलटी लेक्चरर का एग्ज़ाम दिया, आप शिक्षक बन गए, तो आप एक एक दिन में शिक्षक नहीं बन जाते। ये प्रोसेस जीवन पर्यंत चलती रहती है और उन जीवन पर्यंत प्रोसेस में आप क्या करेंगे, अपने अंदर गुणों का विकास करते रहेंगे और अवगुणों को छोड़ते रहेंगे। तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि एक शिक्षक सर्वगुण संपन्न हो जाता है। इसी प्रकार आदेश नहीं निर्देश दें। ठीक, तो एक शिक्षक है, ठीक, वो कोई एक प्रकार का जो है हिटलर नहीं हो, हिटलर साई नहीं है उसके अंदर। वो बच्चों को आदेश नहीं देता है, वो निर्देश देता है। ठीक है, वो जो है ऑर्डर नहीं देता है बल्कि वो इंस्ट्रक्शन देता है। जो आदेश और निर्देश में बहुत अंतर है। आदेश से क्या होता है कि अगला जो काम करने वाला है वो क्या करेगा, दबाव में काम करता है। जबकि निर्देश से क्या करता है, वो बच्चे को लगता है कि ये मेरा ही काम है, बस शिक्षक ने हमें हल्की सी हेल्प कर रखी है और ये काम हमारा है, हम इसे करेंगे। जबकि आदेश में क्या होता है, बच्चे समझते हैं कि शिक्षक का काम है और ये जो है ज़बरदस्ती हमसे करवा रहा है, तो ये आदेश हो गया। और निर्देश क्या हो जाएगा, निर्देश में बच्चों को लगेगा कि ये काम ही हमारा है, टीचर हमारी मदद कर रहे हैं, ठीक, और ये हम अपना काम अच्छे से कर पाएंगे। तो एक शिक्षक को कभी भी आदेश नहीं देना चाहिए जबकि निर्देश देना चाहिए। इसी प्रकार समानता का भाव होना चाहिए। शिक्षक के सम्मुख जितने भी विद्यार्थी हैं सभी एक समान होते हैं, ठीक, उनमें जो है किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक, और किसी भी प्रकार का भेदभाव से कारण हो सकता है जन्म के आधार पर, जाति के आधार पर, वर्ग के आधार पर, अधिगम के आधार पर, किसी भी प्रकार का भेदभाव एक शिक्षक के अंदर नहीं होना चाहिए। वो सभी बच्चों में समानता का भाव देखे। इसी प्रकार रोचकपूर्ण अध्यापन, जो शिक्षक है उसके अध्यापन में क्या होनी चाहिए, जो है एक प्रकार की रुचि होनी चाहिए। इस प्रकार से वो पढ़ाए कि बच्चों को पढ़ने में मज़ा आए, ठीक है। इस तरीके से संसाधनों का उपयोग करें। सबसे अच्छा एग्जाम्पल आजकल खान सर की अगर आप क्लास देखेंगे तो उनकी क्लासों में हमेशा रोचकपूर्ण अध्यापन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल उनका है, ठीक। अगर आप कभी उनकी वीडियो भी देखेंगे, कभी देखेंगे तो वो आपको मज़ा आता है पढ़ने में, ठीक। आपको लगता ही नहीं आप क्लास पढ़ रहे हैं, आपको ऐसा लगता है कि हम इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं और बिल्कुल खुशनुमा माहौल में। इसी प्रकार अनुभव बांटें। एक जो अध्यापक है उसे सिर्फ किताबी ज्ञान जो है बच्चों को ना दें, उससे संबंधित जो अपने अनुभव हैं, ठीक है, किसी दूसरे के अनुभव उन्होंने सुन रखे हैं, ठीक, तो वो समाज में रहता है तो वो अनुभवों को बच्चों के सामने बांटें, जिससे कि बच्चों को समझने में चीज़ों को वास्तविकता से जोड़ने में चीज़ों को आसानी हो। इसलिए हमेशा शिक्षक को अपने अनुभव बांटने चाहिए। इसी प्रकार कोई विद्यार्थी अध्यापक क्यों नहीं बनना चाहता, आज के दौर पर जो है कोई विद्यार्थी अध्यापक क्यों नहीं बनना चाहता, तो देखिए इसमें आजकल के बच्चों से यदि पूछा जाए कि तुम क्या अध्यापक बनना चाहोगे, तो क्लासरूम में शायद एक ही बच्चा कहे कि मैं अध्यापक बनना चाहूँगा। ऐसे बहुत से सर्वेक्षण हुए हैं जिनसे शीर्ष दस देशों में अध्यापन आठवें नौवें क्रम में ही आता है। तो मुख्य लोगों की जो है प्रायोरिटी में नहीं रहता अध्यापन। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है, यह अध्यापकों को जो है इसके बारे में समझना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। आजकल देखा गया है कि सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूल और उनके टीचरों में कितना कितना अंतर आ गया है। अच्छे और गुणी शिक्षक मिलना मुश्किल होते जा रहे हैं। शिक्षा में अच्छे प्रतिबद्ध और गुणी शिक्षकों की ज़रूरत है, क्योंकि शिक्षा का पेशा एक ऐसा पेशा है जिस पर अन्य सभी पेशे निर्भर करते हैं। देखो बच्चे क्यों नहीं बनना चाह रहे हैं टीचर, क्योंकि वो शिक्षक की जो है किस तरीके से अपेक्षा हो रही है समाज में, उसे जो है प्रत्यक्ष रूप से देख रहे हैं। एक प्राइवेट स्कूल है, एक गवर्नमेंट स्कूल है, तो प्राइवेट स्कूल में आप देख रहे हैं कि किस तरीके से शिक्ष-, शिक्षण जो शिक्षक है उसका शोषण हो रहा है, वो उतनी मेहनत कर रहा है, उसे चार पाँच हज़ार, छः हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं, ठीक, और उससे काम इतना लिया जा रहा है कि जितना जो है सरकारी स्कूल का जो टीचर होते हैं वो जो है एक हफ्ते में करते हैं, वो एक दिन में उतना काम कर दे रहे हैं। तो कहने का मतलब है इसका सीधा जो चीज़ें क्या कौन देख रहा है, बच्चा देख रहा है, और बच्चा इस हाल में कभी भी उस हालत में अपने को जाते हुए नहीं देखना चाहता है। वो चाहता है कि इससे अच्छी चीज़ें ऊपर जाएँ, ये तो कुछ भी नहीं है, ठीक। तो कहने का मतलब है आजकल के दौर में बच्चे अध्यापक इसलिए भी बनना नहीं चाह रहे हैं क्योंकि समाज में इस तरीके से जो है अध्यापकों की स्थिति हो गई है। तो हमेशा अपने अध्यापकों को भी देखना चाहिए कि किस तरीके से वो जो है अपना जो है सम्मान पुनः प्राप्त करे, उसके लिए कुछ ना कुछ प्रयास करें, ठीक है। जहाँ कुछ गल, गलत चीज़ें हो रही हैं उसका विरोध करें, और धीरे धीरे जो शिक्षक व्यवसाय है उसे एक प्रतिष्ठित और जो है जिस प्रकार से I S P C S लोग चुनते हैं वैसे शिक्षक को भी चुने, उसके लिए प्रयास करना चाहिए। इसी प्रकार उदाहरण और कहानियों, तो एक शिक्षक को पढ़ाते समय उदाहरण और कहानियों का भी उपयोग करना चाहिए। समय और अनुशासन का पाबंद होना चाहिए, इस पर हम बात कर चुके हैं। आत्मसम्मान, तो आत्मसम्मान शिक्षक में, अगर जिस शिक्षक में आत्मसम्मान नहीं है तो उसे देख के विद्यार्थी क्या सीखेंगे? सिंपल सी बात है। एक अच्छा और प्रभावशाली अध्यापक वो है जो विद्यार्थियों, प्रधानाध्यापक और अन्य के सामने कि, किसी भी गलत बात के लिए झुकता नहीं हो, किसी प्रकार का अन्याय सहन नहीं करता हो और किसी भी गलत बात से समझौता नहीं करता है। जो अध्यापक अपने कर्तव्यों और अधिकारों के प्रति सचेत रहता है वही अपने आत्मसम्मान की रक्षा कर पाता है। तो आत्मसम्मान का गुण भी एक अध्यापक के अंतर्गत होना चाहिए, ठीक है। तो यानी कि किसी गलत के सामने ना झुकना, ठीक, अपने नैतिक मूल्यों पर बने रहना, उनसे किसी प्रकार का समझौता नहीं करना, ये सभी एक अब सभी जो है शिक्षक के आत्मसम्मान के लक्षण होते हैं। इसी प्रकार अब बात करते हैं, आज हमने इस पर टॉपिक पर बात की है कि शिक्षक की योग्यताएँ क्या होती है और उनकी गुण क्या होते हैं, इनसे संबंधित अब कुछ प्रश्न हम देखते हैं, ठीक, और आपको इससे आइडिया आ जाएगा कि एग्जाम में किस तरीके से नंबर बनते हैं, ठीक। अब इस पर जो है हम, मैंने कुछ इस पर कॉन्सेप्ट लाया हूँ और कुछ आपके पंद्रह से बीस इसमें क्वेश्चन होंगे जो इससे संबंधित जो है आ सकते हैं हमारे आगामी भर्ती परीक्षा में। तो देखिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है इसमें, सामाजिक आर्थिक सोशल इकोनॉमिकली रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को क्लास के माहौल की आवश्यकता होती है, जो चाइल्ड को उनकी क्षमताओं के आधार पर वर्गीकृत करती है, उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाती है, उनके सांस्कृतिक कल्चर और भाषाई ज्ञान को महत्व देती है और उनका उपयोग करती है, या फिर उनकी भाषा के उपयोग को हतोत्साहित करती है। तो ये गलत है, निगेटिव तो देखना ही नहीं है। वर्गीकरण क्लासिफिकेशन भी नहीं करना है, ये भी निगेटिव है। उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है, ठीक, या फिर उनके सांस्कृतिक कल्चर और भाषाई ज्ञान को महत्व देते हैं। तो ज़्यादा बेहतर आंसर है उनके सांस्कृतिक कल्चर और भाषाई ज्ञान को महत्व देना है और उनका उपयोग जो है कक्षा में करना, ये एक अच्छा जो है आंसर इसमें हो सकता है। इसी प्रकार कक्षा में सृजनात्मकता, क्रिएटिव और प्रतिभाशाली ब्रिलियंट बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? उन्हें अन्य बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी देने पर, टीचर द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर, उन्हें अतिरिक्त समय दिए जाने पर, उनके प्रति स्नेही होने के नाते पर। तो क्रिएटिव और ब्रिलियंट बच्चों के लिए ज़्यादा बेहतर है कि टीचर द्वारा अनुकूल उनका वातावरण उनको दें और साथ साथ में प्रेरक निर्देशन उनको दें जिनका वो उपयोग कर सकें, ठीक। इसी प्रकार से शिक्षण अभियोग्यता का क्या अर्थ है? क्या शिक्षक बनने की इच्छा है, या फिर शिक्षण कार्य करने में लगन है, या शिक्षक का कार्य करने हेतु अपेक्षित सभी योग्यताएं हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो अभियोग्यता का मतलब नाम से स्पष्ट लग रहा है कि शिक्षक का कार्य करने हेतु अपेक्षित सभी योग्यताएं। इसी प्रकार एक शिक्षक को ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को और क्या सिखाना चाहिए? तो ज्ञान ज्ञान के साथ क्या कराना चाहिए? लक्ष्य प्राप्ति के लिए प्रयास करवाना सिखाना चाहिए। विपरीत परिस्थितियों में भी संयम या मॉडरेशन व संतुलन न खोलना ये सिखाना चाहिए, या फिर समय का सदुपयोग सिखाना चाहिए। तो सभी चीज़ें जो है सिखानी चाहिए। तो ये सभी इसमें आंसर आता है।
बढ़ते हैं आगे। शिक्षा तभी सार्थक होगी जब वह पाठ्यक्रम केंद्रित हो, छात्र केंद्रित हो, रोजगार केंद्रित हो, समाज केंद्रित हो। तो आज के दौर पर छात्र केंद्रित ही जो है शिक्षा की बात होती है, तो छात्र केंद्रित होनी चाहिए, ठीक है। इसी प्रकार आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य, एम ऑफ एजुकेशन होना चाहिए। क्या होना चाहिए? शिक्षा ग्रहण करने के बाद नौकरी, छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास, सिर्फ साक्षर बनाना या बालक का सर्वांगीण विकास। ठीक, तो कहने का मतलब है जो आपका सबसे बेहतर आंसर होगा उसकी ओर जाएंगे। शिक्षा ग्रहण के बाद नौकरी होना चाहिए, मानसिक योग्यता का विकास भी होना चाहिए, साक्षर बनाना भी होना चाहिए। तो ये तीनों चीज़ें इसमें आ जाती है सर्वांगीण विकास में। तो बालकों का सर्वांगीण विकास करना ही शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। इसी प्रकार पाठ्यक्रम निर्माण, करिकुलम कंस्ट्रक्शन में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान में रखना चाहिए? शिक्षा के उद्देश्यों को रखना चाहिए, छात्रों की आवश्यकताओं, रुचियों, योग्यताओं को रखना चाहिए, शिक्षण अनुसंधानों को रखना चाहिए, ए और बी दोनों जो है इसका आंसर होना चाहिए। तो ज़्यादा बेहतर ए और बी। ठीक, शिक्षण अनुसंधान जो है पाठ्यक्रम में नहीं होता है, ध्यान रखना। शिक्षण अनुसंधान अलग से किया जाता है, पाठ्यक्रम करिकुलम के अंतर्गत नहीं किया जाता है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? बाल साहित्य को मानते हैं, संज्ञानात्मक विकास को मानते हैं, इंटरेक्शन इसे मानते हैं, दृश्य श्रव्य सामग्री को मानते हैं। तो हमने मैंने आपको बोला है सबसे बेहतर आंसर की ओर जाना है, जिससे सबसे ज़्यादा जो है बाल साहित्य भी होता है, संज्ञानात्मक विकास भी हो सकता है, दृश्य श्रव्य सामग्री भी हो सकती है, लेकिन अंतःक्रिया जो है सबसे बेहतर है भाषा सिखाने में, जिसमें व्यक्ति लोगों के साथ क्या करता है, अपने विचारों का आदान प्रदान करता है, तो वो अंतःक्रिया जो है भाषा सिखाने में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। इसी प्रकार डॉट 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 भाषा का अति महत्वपूर्ण कार्य है। तो भाषा का अति महत्वपूर्ण कार्य लेखन है, सुनना है, अक्षर ज्ञान है, सम्प्रेषण है। तो क्या होगा बताइए? जो डॉट डॉट भाषा का अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है, ठीक है। तो देखो मैंने क्या कहा, वही लेखन भी होता है, सुनना भी होता है, अक्षर ज्ञान भी होता है, जबकि सम्प्रेषण सब में सब चीज़ें आ जाती हैं, तो सम्प्रेषण इसमें सही आंसर होगा। छात्र जो लिखित कार्य करते हैं उसे शिक्षक को कब जांचना चाहिए? जब शिक्षक को खाली समय मिले, अगले सप्ताह के दौरान, सप्ताह के अंत में रविवार को, या लिखित कार्य होने कार्य पूरा होने के तुरंत बाद। देखो ज़्यादा बेहतर है तुरंत बाद जो है उससे करना चाहिए, नहीं तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, उसकी जो है मीनिंगता, अर्थ अर्थ सार्थकता कम होती जाएगी। इसी प्रकार निम्न में से कौन छात्रों में लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना करता है? पुस्तकें करती हैं, प्रार्थना सभा करती है, वार्षिकोत्सव करता है, खेल का मैदान करता है। तो देखो कर सकता है, ये भी कर सकते हैं, लेकिन खेल का मैदान एक ऐसी जगह है जहाँ पर वो लोकतांत्रिक मूल्यों की सबसे ज़्यादा स्थापना कर सकते हैं, खुल के जो है अपना काम कर सकता है, तो खेल का मैदान ही सबसे बेहतर है इसमें। एक प्रधानाचार्य को होना चाहिए छात्रों के लिए मोटिवेटर, अध्यापकों के लिए समानता का भाव रखने वाला या कुशल प्रबंधक। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आंसर भी इसमें सिंपल ही होगा, वे ये सभी। अगला प्रश्न है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए प्रोत्साहित कर सकती है। तो क्या है, प्रतियोगिता प्रतियोगितात्मक परीक्षण से कर सकती है, या व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करने और उसमें निपुणता निपुणता पाने में उन्हें मदद देकर, साफ दिखाई पड़ने वाले इनाम देकर जैसे टॉफ़ी, या उनमें चिंता और डर पैदा करके। ठीक, तो ज़्यादा बेहतर आंसर क्या है, व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारण करने और उनमें निपुणता पाने में उन्हें मदद देकर जो है एक अध्यापक उन्हें मदद कर सकता है। इसी प्रकार आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद, योजना पद्धति होनी चाहिए, किस प्रकार की होनी चाहिए? शिक्षक केंद्रित होनी चाहिए, प्रोजेक्ट केंद्रित होनी चाहिए, पाठ्य पुस्तक केंद्रित होनी चाहिए, बालक केंद्रित होनी चाहिए। तो ज़्यादा बेहतर है चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन आजकल होती है, तो चाइल्ड सेंटर एजुकेशन है तो वो ही एक अच्छी पद्धति होनी चाहिए। बच्चों को केंद्र में रख के ही सभी नियम कानून या कुछ भी चीज़ें बनानी तो बच्चों को केंद्र में रख के ही बनानी चाहिए। इसी प्रकार शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है, किसके लिए? महिलाओं के लिए, पिछड़ों के लिए, बालकों के लिए, ए और बी दोनों के लिए। ठीक है, तो महिलाओं के लिए भी है, पिछड़ों के लिए भी है, बालकों के लिए भी हो सकता है, लेकिन हम मैंने क्या कहा आपको सही ज़्यादा बेहतर आंसर की ओर जाना है तो ए और बी जिसमें दोनों आ रहे हैं। ठीक, पिछड़ों में बालक भी तो आएंगे। ठीक, शिक्षण का मूल कार्य है क्या है? छात्रों को पढ़ने के लिए प्रेरित करना, उनकी गलतियों को बताना, अध्ययन के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करना या छात्रों के स्व अध्ययन में सहायता करना। तो ज़्यादा बेहतर है जो मूल कार्य है अध्ययन के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करना, ये भी हो सकता है। ठीक, ये भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा बेहतर आंसर क्या है, ये तो हम मैं फिर कह रहा हूँ ज़्यादा बेहतर आंसर की ओर ही हमें जाना होता है। अगला प्रश्न है, भारत में शिक्षित बेरोजगारी का मुख्य कारण क्या है? सरकार के सरकारी सॉरी सरकार के रोजगार के लिए ठोस नीति का न होना, शिक्षा का व्यापक प्रसार न होना, उद्देश्यहीन शिक्षा या घटिया स्तर की शिक्षा। तो उद्देश्यहीन शिक्षा ही बेरोजगारी का, शिक्षित बेरोजगारी का मुख्य कारण होती है। किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया है? प्रभुत्ववादी बिल्कुल नहीं, सभी का मिला जुला रूप हो सकता है, लोकतांत्रिक बेहतर आंसर है, प्रयोजनवादी ये नहीं होता है। तो सभी का मिला जुला रूप थोड़ा बहुत होता है, लेकिन ज़्यादा बेहतर आंसर लोकतांत्रिक। तो लोकतांत्रिक जो कक्षा का प्रकार है सबसे उत्तम माना गया है इसमें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शिक्षण विधियों में से कौन सी विधि वास्तविक अनुभवों को प्रदान करने के दृष्टिकोण से उत्तम है? जो वास्तविक क्या दे रही है, अनुभव दे रही है। भ्रमण विधि है, प्रोजेक्ट विधि है, भाषण विधि है, पाठ्यपुस्तक विधि है। तो भ्रमण द्वारा वास्तविक अनुभव होते हैं। ठीक है, कहीं जा रहे हैं, ठीक, अगर आपने पढ़ाना है ताजमहल, आपने पढ़ाना है ताजमहल, तो आप बच्चों को ताजमहल में लेके जाएं, उसके बाद उनसे सवाल पूछें तो ज़्यादा वास्तविक अनुभव उन्हें प्राप्त हो गया और उसका जो है आसानी से आंसर आपको दे देंगे। इसी प्रकार लास्ट प्रश्न है आज का, किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को अभि अभिप्रेरित करना होगा। ठीक, क्या कह रहा है, किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करना होगा। कैसे? रटकर करने के लिए जिससे वे प्रत्याश में रिकॉल कर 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 पाएँ, दंडात्मक पनिटिव उपायों का प्रयोग करके जिसे शिक्षक का सम्मान करें, या फिर ऐसे काम करने के लिए जिससे परीक्षा के अंत में अच्छे अंक पा सकें, या सीखने के लिए जिससे वे जिज्ञासु बने और सीखने के लिए सिखाना पसंद करें। तो सबसे बेहतर है ये आंसर, ये तो अंक प्राप्त करना, दंड देना, ठीक, या फिर रट कर रटना, ये तो बिल्कुल निगेटिव आंसर है। तो सही आंसर क्या होगा इसमें, ये होगा कि सीखने के लिए जिससे वे जिज्ञासु बने और सीखने के लिए सिखाना पसंद करें। तो दोस्तों इस तरीके से आज हमारा एक महत्वपूर्ण एलटी का टॉपिक था शिक्षक की योग्यताएं एवं गुण। इससे संबंधित हमने अच्छे से इसकी विशेषताएं पढ़ी, इसके गुण पढ़े और इससे संबंधित हमने 20 प्रश्न किए हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न किए हैं। उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा और आपको पसंद आया है तो आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, इसे सब्सक्राइब कीजिए और आप जो इसी तरीके से हम जो है हमें हमारा साथ देंगे तो हम इसी तरीके से और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए लेके आएंगे। और फिर तब मिलते हैं आपको नए जो है कंटेंट के साथ। मिलते हैं कल। जय हिंद।